दोस्तों IMU ASSISTANT का आप सभी ने एग्जाम भरा होगा। एग्जाम स्ट्रेटेजी इसकी क्या क्या होनी चाहिए उसके बारे में थोड़ा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। वीडियो छोटा होगा सो that कि आपका टाइम ज़्यादा ना लगे, ओके, और आप कुछ यहाँ से सीख पाओ। करंट अफेयर्स की आप चिंता मत करो, उसके लिए मैंने फ्री मॉक टेस्ट आप लोग को यहाँ पे दे दिए, फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैक्सिमम मार्क्स आप किस में एक्वायर कर सकते हो। आईसीटी क्या होती है, आईसीटी इसमें एक क्या है, सब्जेक्ट है ना, तो जहाँ तक मुझे लगता है कि आईसीटी से आपको ज़्यादा ही चीज़ें इसमें देखने को मिल जाएंगी, क्योंकि जो उन्होंने एग्ज़ाम पैटर्न बनाया है, एग्ज़ाम का जैसे ये लोग पैटर्न बना रहे हैं उसके हिसाब से ऐसा लगता है कि आईसीटी ज़्यादा ही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि हर एग्ज़ाम में ऐसा होता है कि जिसमें आपका आईसीटी होता है, यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, वो पर्टिकुलरली उस एग्ज़ाम में ज़्यादा ही आता है जितने अभी तक मैंने एग्ज़ाम देखे हैं। ओके, अब देखो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ पार्ट वन और पार्ट टू है। अब यहाँ पे पार्ट वन और पार्ट टू है, कई बच्चे मुझे बोल रहे थे कि सर क्या ये सेक्शनल टाइमिंग है। अब देखो यहाँ पे इन्होंने अपने एग्जामिनेशन में इस चीज़ को, अपने जो नोटिफिकेशन है इसमें इस चीज़ को पर्टिकुलरली प्रूव नहीं किया है या फिर लिखा हुआ नहीं है कि ये एक सेक्शनल टाइमिंग है। मे बी ये हो सकता है कि ये सेक्शनल टाइमिंग ना हो, कंबाइन हो, ओके, अलग अलग लिखा है, मे बी हो सकता है कि ये सेक्शनल हो। तो सेक्शनल टाइमिंग ये है या नहीं है इसके बारे में इन्होंने कोई भी जानकारी यहाँ पे नहीं दी है। Okay, number of questions general English में आपको तीस मिल जाएंगे, है ना, और ये तीस मार्क्स के, यानी कि एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है और जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव यानी कि वन बाय फोर आपकी नेगेटिव मार्किंग हो गई। जनरल नॉलेज, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और यहाँ पे आपका आईसीटी ये मिला के नाइन्टी है। टोटल आपके क्वेश्चन एक सौ बीस है। अब यहाँ पे समझ लो चीज़ें क्या क्या है। या तो ये कितने मार्क्स के होंगे, बीस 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 मार्क्स के होंगे और ये तीस मार्क्स का होगा, तभी जाकर ये क्या हो सकते हैं, नाइन्टी हो सकते हैं। ओके, या तो फिर ये दस दस मार्क्स के होंगे या फिर ये साठ मार्क्स के होगा, तो मैक्सिमम पोर्शन इसका बन जाएगा। तो ऐसा हो नहीं सकता कि सिर्फ ये आईसीटी ही डाल दें साठ नंबर की, तो ये ऐसा होगा नहीं। ओके, या तो अगर इसको ये पर्टिकुलरली इक्वल भी करते हैं फोर से तो ये तो भी ये नहीं हो पाएगा। तो मैक्सिमम चांसेस यही बन रहे हैं कि ये तीस का होगा, ये बीस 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 मार्क्स के हो सकते हैं। अब बाकी IMU पे डिपेंड करता है कि वो कैसे कैसे इस क्वेश्चन को, कैसे कैसे इनको क्या करता है, सेग्रीगेट करता है अपने हिसाब से। लेकिन आप यही मान के चलो कि ऐसा हो सकता है, जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, चांसेस यही है। ओके, अब कई बच्चों का यह है कि सर आईसीटी क्या होता है, तो information and communication technology, elements of भी बोलते हैं यहाँ पे, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ये ना कंप्यूटर ही होता है, लेकिन इसमें ना क्या चीज़ें ऐड हो जाती है, यहाँ पे ना आईटी ऐड हो जाता है थोड़ा बहुत। थोड़ा बहुत का मतलब है आईटी बिल्कुल ही आपका यहाँ पे कोडिंग या फिर वगैरह चीज़ें नहीं आ जाती हैं आईटी से रिलेटेड, लेकिन हाँ कई बार आईसीटी जो होता है इसमें यहाँ पे आपको आईटी रूल्स के बारे में भी पूछ लेते हैं। एक या दो क्वेश्चन आपका आईटी रूल से भी आ सकता है, ये कब अमेंडमेंट हुआ था, अब गवर्नमेंट ने ना कोई यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड या फिर कोई पोर्टल निकाला, तो वो पोर्टल कंप्यूटर से रिलेटेड होगा, वेबसाइट से रिलेटेड होगा, तो ये उसके बारे में भी आपसे पूछ सकते हैं जो कि करंट में चल रहा होगा। जैसे समर्थ पोर्टल पूछ लिया आपसे, है ना, तो उसके बारे में पूछ सकते हैं कि भाई एडमिशन कैसे होता है, जी समर्थ पोर्टल से होता है। तो ये आपका क्या आ जाता है यहाँ पे, ministry of information and MeitY इसको बोलते हैं ना, ministry of information and technology. तो ये जो आपकी मिनिस्ट्री होती है ये भी आईसीटी के अंतर्गत आती है, इसके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा। पढ़ना क्या पड़ेगा आपको, यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि जो आपका मेती है, ministry of information and technology, इन्होंने कौन कौन से अभी अभी नए नए रेगुलेशंस लेके आए, रूल्स लेके आए। ओके, ये जो आपका जनरल नॉलेज है, ये जो जनरल नॉलेज है ये आपका देखो, इन्होंने जो पेपर का जो अपना गाइडलाइन निकाली है नोटिफिकेशन की, उसमें इन्होंने बोला है कि जो आपका पेपर का लेवल होगा वो ट्वेल्थ लेवल का होगा, यानी कि एसएससी का सीएचएसएल लेवल अगर आप करते हैं तैयारी तो आपका ये इजीली क्लियर हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैथमेटिक्स में ज़्यादातर पोर्शन, अब आप यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री मत करने लग जाना, ठीक है, हाँ एडवांस लेवल मैथ्स मत करने लग जाना बैंकिंग वाली, वो यहाँ पे नहीं आने वाली है। यहाँ पे आपको मैक्सिमम पोर्शन जो मिलेगा जनरल मैथमेटिक्स में वो आपको मिलेगा अर्थमेटिक का। लॉजिकल रीजनिंग में भी आपका नॉर्मल वर्बल नॉन वर्बल दोनों आएंगे, लेकिन वो लेवल उनका इतना हार्ड नहीं रहेगा, वो आपका ईजी लेवल रहेगा। ओके, जनरल इंग्लिश में भी आपको पता है कॉम्प्रिहेंशन पक्का आएगा, ईडियम फ्रेजेस पक्का आएंगे, ठीक है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट पक्का आएगा, एक्टिव पैसिव वॉइस पक्का आएगा, एरर पक्का आएगा, ग्रामेटिकल एरर भी आएगा, स्पेलिंग एरर भी आएगा, सिनोनिम एंटोनिम्स भी आएगा। तो जो 12 से 15 टॉपिक्स होते हैं एसएससी के, वो अगर आप कवर कर लेते हो तो यहाँ पे आपका जनरल इंग्लिश भी कवर हो जाएगा। बाकी तो आपको पता है कॉम्प्रिहेंशन है, क्लोज टेस्ट आने के चांसेस बहुत कम है इसमें, क्लोज टेस्ट के। ओके, क्लोज टेस्ट में आपको पता है फिल द ब्लैंक्स करने होते हैं, जो आपको 5 क्वेश्चन दे रहते हैं आपके पैराग्राफ से संबंधित। ओके, तो यहाँ पे आपको एरर भी पढ़ लेना, ग्रामेटिकल एरर भी पढ़ लेना, आर्टिकल्स भी पढ़ लेना, इसमें एक ही क्वेश्चन वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ईडियम फ्रेजेस भी दोनों आ सकते हैं, सिनोनिम एंटोनिम तो 100% आएंगे ही आएंगे। ओके, और जो एक्सक्लेमेटरी मार्क्स होते हैं, इंटरोगेटिव मार्क्स, वो सारे आपको याद करने पड़ेंगे जो कि ग्रामर से रिलेटेड हैं। जनरल नॉलेज में आपको करंट अफेयर भी करनी पड़ेगी, एक साल की आप करंट अफेयर करके जाना, सो that कि आपका यहाँ पे इस चीज़ से क्वेश्चन जो आए वो आप कवर कर पाओ। मैथमेटिक्स में आपको मैंने बता दिया कि आप सिंपल अर्थमेटिक करते हो नॉर्मल ट्वेल्थ लेवल की, जो कि आप सी एच एस एल के लिए पढ़ते हो, तो वहाँ पे आपका ये कवर हो जाएगा। लॉजिकल रीजनिंग में आपको नॉन वर्बल वर्बल दोनों ही करनी पड़ेंगी, लेकिन हाई लेवल मत करना, नॉर्मल लेवल की करना। सिलॉक का भी एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आईसीटी के बारे में आपको बता चुका हूँ, मेती से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो आपको पढ़नी पड़ेंगी। आईटी के थोड़े बहुत रूल्स आपको याद करने पड़ेंगे और करंट के जो कंप्यूटर से रिलेटेड है चीज़ें वो आपको पढ़नी पड़ेंगी। जैसे आपका यहाँ पर सुपर कंप्यूटर कौन सा अभी रिसेंटली आईआईटी ने डेवलप किया, जो कि पूरा का पूरा इंडिजिनियस है, यानी कि आपका स्वदेशी है, वो आपको पढ़ना पड़ेगा। जैसे आपका सेमीकंडक्टर मिशन है, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आईसीटी में ये चीज़ें थोड़ी बहुत ऐड हो जाती हैं। ओके, और अगर आपको लगता है कि मेरा एग्ज़ाम मेरे नज़दीकी सेंटर में होगा तो ऐसा नहीं है, सिर्फ 12 सेंटरों में एग्ज़ाम होगा, न्यू दिल्ली, लखनऊ, पटना, कोलकाता गुवाहाटी, हैदराबाद, चेन्नई, कोची, बैंगलोर, मुंबई, भोपाल एंड जयपुर, इन बारह सिटीज़ में ही आपका एग्जाम होने वाला है। इसके अलावा किसी भी सिटी में एग्जाम नहीं होगा। ओके, देखिए जनरल नॉलेज के बारे में आपको बता चुका हूँ, जनरल इंग्लिश के बारे में आपको बता चुका हूँ, तीस नंबर का होने वाला है। ओके, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे आईसीटी का जो मैंने आपको बताया था उसके बारे में आप तैयारी करने लग जाना। थोड़ा आईसी थोड़ा जो आईटी के रूल्स है वो पढ़ लेना, मेथी की जो अभी भी रिसेंटली डेवलपमेंट्स हुई हैं उनके बारे में पढ़ लेना। बाकी आपका जो कंप्यूटर है वो आपका इसमें आएगा maximum portion, input output device होंगे, ठीक है, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी, हार्डवेयर, ये आपको पढ़ना पड़ेगा। लैंग्वेजेस के बारे में डीपली मत पढ़ना, लेकिन हाँ एच टी टी पी का जो फुल फॉर्म है वो पढ़ लेना, मतलब नॉर्मली जो आपके होते हैं एच टी एम एल के full form, S M T P का फुल फॉर्म, नेटवर्किंग जरूर पढ़ के जाना, नेटवर्किंग से काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे हैं आजकल, है ना। रैम का क्या काम है, ओके, रोम का क्या काम है, नेटवर्किंग में आपका लैन हो गया, ठीक है, वैन हो गया, इनके बारे में हंड्रेड परसेंट आएगा क्वेश्चन, ये आपको हमेशा हर पेपर में देखने को मिलता है। ओके, तो ये आपका हो गया। बाकी इससे रिलेटेड एक बुक भी है मेरी जो मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। ओके, ये आपको मिल रहा है फ्री टेस्ट। ये जो आपका फ्री टेस्ट है ना, ये आपका फ्री टेस्ट किसका है, यह है आपका IMU ASSISTANT का। दो मॉक टेस्ट आपके यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट है जो आप अटेम्प्ट कर सकते हो, अपनी एनालिसिस देख सकते हो कि आपने कितने सही कहे हैं, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। ओके, ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा। फ्री टेस्ट आपको पूरे के पूरे करंट अफेयर एक साल के, यहाँ पे आपको देखो दो हज़ार चौबीस का हो गया, दो हज़ार तेईस का हो गया, ये आपको करंट अफेयर मिल जाएंगे। हंड्रेड एम सी क्यूज़ हैं हर टेस्ट में, उसके साथ वो इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, और यहाँ पे आपको उसका एनालिसिस यानी कि उसका सॉल्यूशन भी देखने को मिल जाता है। ये जो मॉक टेस्ट होगा ना, इस मॉक टेस्ट में आपको मे बी मैथ्स और रीजनिंग का सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, रीजनिंग का तो सॉल्यूशन वैसे भी बन नहीं पाता है, लेकिन हाँ आपको बाकी सारे सब्जेक्ट के सॉल्यूशन देखने को मिल जाएंगे। ओके, और मैं कोशिश करूंगा इसमें भी मैथ्स के सॉल्यूशन जल्दी डालने के। ओके, फिर भी कोई क्वेश्चन होगा तो मुझे ज़रूर लिखना। ये है मेरे टेलीग्राम आई, ये है मेरा टेलीग्राम चैनल, मेरी पर्सनल आईडी जो है आप उसे सर्च करोगे Vikram sir personal P R S, ठीक है, ये अगर आप सर्च करोगे तो मेरी पर्सनल आईडी मिल जाएगी, आप मुझे मैसेज कर सकते हो। बाकी अगर आपको मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करने हैं फ्री वाले और आपको यहाँ पे करंट अफेयर के मॉक टेस्ट फ्री वाले अटेम्प्ट करने हैं तो ये वेबसाइट में जाना, आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, मिलते हैं हमारे अगले वीडियो तक, गुड बाय एंड जय हिंद।